भारत का ट्रेलर रिलीज होने के बाद फैन्स अब फिल्म के रिलीज होने के लिए बहुत ही ज्यादा बेसाबर है धमाके दर ट्रेलर रिलीज होने के साथ मेकर्स ने फिल्म का पहला गाना स्लो मोशिन में रिलीज किया इस गाने के बहतरीन सक्सेस के बाद फिल्म का दूसरा सौंग दचाशनी सौंग भी रिलीस कर दिया गया इत के मौके पर रिलीस होने वाली भारत सबसे पहले सलमान खान काट्रीना कैफ अलिया बस जफर ने सलमान खान के पिताजी सलीम खान के साथ देखी सलमान खान कोई भी फिल्म रिलीज करने से पहले अपने पिताजी सलीम खान को फिल्म जरूर दिखाते हैं ताकि इसमें कुछ चेंजस करवाने हो तो वो कर सके और सलीम खान को ये मूवी बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी अलिया बस जफर ने एक इंटर्वी के दौरान कहा I think everyone's contribution to the movie is phenomenal and now that the movie is in its final stage of post-production a lot of people who have seen the movie in fact even Salman has seen the movie Katrina has and Salim sir has and their reaction is that it works because all the characters are put together effortlessly in this journey and we are all very happy with the way it has turned out also because it's very technical the VFX, CC, soundtrack that is where the craft of the film lies and I'm just very happy that every character's arc has come out really nicely इस film में हर character ने बहुत ही ज्यादा महिनत की है और हम ये यकीनन कह सकते हैं कि भारत फिल्म सभी record तोड़ कर अपने लिए एक नया record बना ले के लिए तयार है आप भारत के लिए कितने excited है कमेंट करके बताईए आप अपने बताईए